Hello students, welcome back in your maths class. Last maths class में हमने किया था unit 2. Unit 2 जिसका नाम था numbers. और उसके अंदर हमने numbers किया थे 1 से लेकर 9 तक. यह रहे आपके 1 से लेकर 9 तक numbers. साथ साथ हमारा introduction हो थे 0 से. मैंने आपको बताया था कि 0 जो है 0 की मीनि होती है नती है यानि 0 में कुछ नहीं. इसका एक जामपल यह था कि और 3 बर्ड्स थे, एक एक करकर उसमें से पहले 1 बर्ड उड़ा, 2 बचे पिर एक और बर्ड उसमें से उड़ गया, फिर 1 बचा फिर लास्ट वाला बर्ड भी उड़ गया. वहाँ पर जो बर्ड बचा उसको हमने बोला था कि 0 बर्ड बचा, यानि एक भी बर्ड नहीं बचा, साथ ये साथ हमने 0 की कुछ प्रॉपर्टीज भी पढ़ी थे हैं, चलिए आए देखते हैं, प्रॉपर्टीज क्या क्या थे हैं 0 की? Yes, these are the properties of 0. देखें, यहाँ पर फिर्ट लिया वा है 3, अगर हम सेम नंबर में से सेम नंबर को माइनस करेंगे, जिसी कि हम 3 में से 3 को माइनस करेंगे, जिसी कि वो बर्ड वाले एजाम्पल था कि 3 बर्ड में से 3 के 3 उड़ गर, तो हमाएं पास हमाँ पर कितने बर्ड बच जिरो उड़ता, यानि कि एक भी बर्ड ना उड़ता, तो 3 के 3 बर्ड महीं रहते, तो इसका अंसर आथा 3, यानि कि अगर हम किसी नंबर में से 0 को माइनस करेंगे, तो हमाएं पास वो नंबर सेम आजाएगा, इसी तरह अगर हम किसी नंबर में 0 को प्लस करेंगे, जैसे कि तो यह इसकी प्रॉपर्टी थी कि अगर हम किसी नंबर में से उसी नंबर को माइनस करेंगे तो आंसर रहेगा हमारा जीरो अगर हम किसी नंबर में से जीरो को माइनस करेंगे तो आंसर रहेगा हमारा सेम नंबर और अगर हम किसी नंबर में जीरो को प्लस करेंगे जब भी हमारा सेम नंबर ही आंसर आएगा और अगर हम जीरो में किसी नंबर को प्लस करेंगे जब भी हमारा आंसर सेम रहेगा यानि कि वो नमबर जो यहां पर होगा वो यह हमारा आंसर होगा चली देखते हैं हमारे नेक्स टॉपिक क्या है जो आज हम स्टार्ट करें Yes class, this is our next topic the number 10 तो आपका जो आज नया नमबर स्टार्ट हो रहा है उस नमबर का नाम है 10 चली देखते हैं यह 10 किस तरह आता है यहां पर लिखावा है one more than nine is ten यह कह रहा है कि nine के अंदर अगर हम एक number और add करेंगे जिसी कि यहां पर नहीं उन्हें जेबराज दिये हुए count करते है one two three four five six seven eight nine इतने जेबराज हैं यहां पर nine जेबराज है joint with zebra यहां पर नहीं इसके अंदर एक जेबरा को जोई और इनके अंदर मिला दिया और जोड दिया ठीक यानि कि nine के अंदर हमने एक जेबरा और डाल दिया एक जेबरा और मिला दिया तो अगर हम nine के अंदर उस one nine जेबराज में one zebra को मिलाएंगे टोटल जेबराज कितने होगा हमाने पास one two three four five six seven eight nine ten यहां पर हमारा आंसर आजेगा ten जो ten नंबर है उसको हम किस तरह शो करते हैं उसको हम शो करते हैं one and zero one and zero वह एक और zero मिलकर बनता है ten इसी तरह अगर हम nine stars में लीकि यहां पर nine stars में count करत हैं one two three four five six seven eight nine nine stars में यहां पर one star को ओर add कर देंगे तो हमारा पास कितने total stars हो जाएंगे ten और ten लिखते हैं one and zero count कर लेते हैं गपर one two three four five six seven eight nine ten यहां देखिए next picture में यहां पर ten birds दिये गए हैं आपको इंको एक बार count करेंगे और यहां पर आपकी fingers दी गई हैं देखिए आपकी fingers ten होती हैं इन्होंने यहां से start करा यह one two three four five six seven eight nine ten ठीक है आपकी दोनों hands की fingers मिलाकर total हो जाती हैं ten हमने previous page पे nine में one and add किया तो हमारा total answer आया ten लेकिन अगर हम seven pencils में हापर seven pencils हैं one two three four five six seven seven pencils में अगर हम three pencils add करें one two three यहां इन्हों है पास total pencils कितनी हो जाएंगे count करते हैं one two three four five six seven eight nine ten total pencils हो गएं हमारे पास ten ठीक अब यहां पर हमने उदर nine के अंदर हमने one add किया था यहां पर हमने seven में three add किया है दोनों का answer क्या है हमारा ten answer आया है ठीक nine में one add करने से seven में three add करने से और किस-किस numbers को add करने से हमारे पास जो answer आता है वो ten आता है चलिया यह देखते हैं देखिए यहां पर है fill in the blank boxes four के अंदर अगर हम six add करते हैं तो हमारा answer क्या है ten जब हम four के अंदर six add करेंगे अगर आप चाहिए तो इस तरह पर से भी add कर सकते हैं one two three four one two three four five six और इनको total कर लेंगे तो आपका answer क्या आजएगा ten अगर हम four में six add करें तो हमारा answer आएगा ten इस तरह अगर हम six में four add करेंगे जब भी हमारा answer क्या आएगा ten three और seven का तो भी हमने पैंसर से किया ही है उपर there is seven and three ठीक है three में अगर हम seven को add करेंगे जब भी हमारा answer रहेगा ten अब उसके अंदर हम three में seven को add करेंगे seven में three को add करें हमारे पास जो answer आएगा वो ten आएगा यहां पर कुछ और examples भी दिये गाए eight में two को add करने से आप eight के अंदर two को add करें two के अंदर eight को add करें answer हमारा ten रहेगा आपको यह नीचे वाला पूरा complete करना है पर last वाला जो है five plus five ठीक है यानि कि यह दोनों बिल्कुल equal numbers है अगर हम बात करें ten के half की की दसका आदा क्या होत है यानि two five's मिलकर एक ten बनाते हैं और यह रहा zero का एक example कि अगर हम ten में zero को add करेंगे हमारा answer ten रहेगा और अगर इसी तरह हैं यहाँ पर हम zero में ten को add करेंगे जब भी हमारा answer ten ही रहेगा मैंने आपको zero की properties में बताय था कि हम जब किसी number में zero को add करते हैं हमारा answer same number रहेता है जीरो में किसी number को add करेंगे जब भी हमारा answer same रहेगा ठीक तो इन सब क्या है ten आपको इसे complete करना है देखते हैं next topic क्या है आपका next topic is number names number names जैसे के आपने भी पढ़े 1,2,3,4 यह इनको लिखेंगे कैसे यह आप पहले की classes में भी कर चुके हैं जैसे आप अपना नाम लिखत हैं इसे इन सब numbers के names होते हैं चलिए एक बार देखते हैं किस किस तरह इनके names लिखेंगे में उसको revise करते हैं इस तरह इस देखेंगे में लिखेंगे में लिखेंगे में लिखेंगे में आप आप लिखेंगे में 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 लिखेंगे मेंगे में लिखेंगे में ल E I G H T 8, N I N E 9, and the last one T E N 10, आपकी हेडिंग इसमें, जोईंग इच से टु दे राइफ नमबर नेम्स, इसमें जो अलग-अलग सेट दिये गए हैं, उनको बिल्कुल सही नमबर नेम से आपको मैच करना है, यानि मिलाना है, देखिए जैसे कि ये O N E 1 था, उनको वन टैडिव से, जो जिसमें 1 है, उससे मैच कर दिया, अब यहां पर 2 है, आपको यहां सपास की पिक्चर में देखना है, कि कहीं पर 2 चीजे, 2 अबजेक्स जिख रहे हैं आपको, yes, there is 2 अबजेक्स, 1 and 2 तो आपको इस 2 को 2 से मैच करना है, इसी तरह आपको देखना है, 3 जो है, 3 लिख 4 काउंट करकर आपको मैच करना है, 4 अबजेक्स की सेट में, 5, 6, 7, 8, 9 and 10, ठीक है, आपको इसको कम्प्रीट करना है, चली देखते हैं, नेक्स टॉपिक क्या है आपका, और नेक्स टॉपिक इस गूरूपिंग, यानि आपको गूरूप्स में डिवाइड करना है, यसी कि आपको फर्स्ट है, मेक् गूरूप्स ओफ तू यानि आपको दो-दो के गूरूप्स बनाने, जोड़े बनाने, by encircling and write the numbers, number of groups in the blank boxes, अब आपको क्या करना है, तू-टू के पेर्स बनाने, जिसे आपको फॉन्स बने में, आपको तू-टू फॉन्स के पेर्स बनाने, ठी चार जोड़े बन गए, तो आपको यहाँ पर चार लिखना है, अब यहाँ नीचे देखिए, यहाँ पर हैंड्स बनाने हैं, वन, टू-टू-टू का एक और पेर्स बनाने हैं, वन, टू-टू-टू का एक और पेर्स बनाने हैं, वन, टू-टू-टू-टू-टू-टू- लिए नौ आ Bira City लिए अधिन साँने के करना सब्सक्राइब है रतार की दौ दोखी पेर हां रिला कि 4 जेशान करें देखके कि ने tubigida के आट बवी आपको फॉ सुन ने लेकिन यहां पर आपको प्तुन जाएंगे उन को सामले ना है ज से यहां इना पर टोटल गुरुप कितने हो गया तो यहाँ पर आ जाएगा अब धेंगा है यहाँ पर आजाएगा है यह एक ही गुरुप बनेगा और यहाँ पर आजाएगा आपका 1 इसे count करते हैं 1,2,3 एक group तो हो गया हमारा ये then 1,2,3 दूसरा group हो गया ये then 1,2,3 तीसरा group हो गया ये total कितने हो गया 1,2,3 यहाँ पर आजेगा आपका 3 इसी तरह आपको balls का group बनाने 3,3 का इसी तरह flowers का और इस तरह इस danger के sign का ठीक है और जितने groups बन जाएंगे आपको उने यहाँ पर लिखना है next है आपका ring the correct numeral ठीक है आपको यहाँ पर count करना है उसके नीचे कुछ options दिये गए तो बिल्कुल same counting के हिसाब का number उसके उपर आपको circle करना है जिसे कि यहाँ पर 1,2,3 3 bells है तो यहाँ पर हमने 3 के उपर ring कर दिया count करते है pencils कितनी है 1,2,3,4,5,6,7 there are 7 pencils इन number में से 7 number कौन सा है yes this is the 7 number इसके उपर हम कर देंगे circle ठीक है इसी तरह आपको fact को count करके यहाँ पर उस पर circle करना है जो भी सही answer है उसका इसी तरह इस वालो object को count करके आपको यहाँ page number 27 तक book work complete करना है यहाँ पर आपकी unit 2 आज finish हो गई next class में हम करेंगे unit 3 page number 27 तक आपका book homework है और आपका copy homework को मैं आपको बताती है तो आपका copy homework है सबसे पहले आपको 1 से लेकर 10 तक की counting करनी है copy में पूरे page पर आने चाहिए इस तरह कासे लिखेंगे आप 1 से लेकर 10 तक counting फिर एक-एक जो आपकी line होगी उसको छोड़कर पूरे page पर ऐसे last टक करेंगी ठीक यह तो आपका question number one हो गया do one to ten counting next आपका question two question two है आपका fill in the blank circles यहाँ पर कुछ blank circles है आपको उनको fill करना है ठीक है यहाँ पर part a में देखिए one plus one one and one मिलकर क्या बनाते हैं यहाँ पर one and one makes two इसे तरह two and two इसे तरह आपको यह total करकर लिखने लास्ट का मैं आपको बता दूँ मैं आपको starting में नहीं बताया कि अगर हम zero में zero को add करें यह zero में zero को minus करें तो हमारा answer zero ही रहता है ठीक यहाँ जो a, b, c, d, e, f यहाँ तक के circles हैं उसके अंदर आपको इनको add करकर लिखना है लेकिन जो g से circles start हो रहे हैं उनके अंदर मैंने आपको जो आप total करते हैं वो दिया बाए लेकिन आपको यहाँ आपर जो इसके parts divide करने हो इस तरह कैसे divide करने हैं कि दोनों circles में same number है जैसे कि मैंने आपको बताया था कि 10, 10 कि दो same number से मिलकर बनता है, मैंने आपको बताया था 10 का half होता है 5, तो 2, 5 makes 10, ठीक है, 2, 5 मिलकर एक 10 बनाते हैं इसी तरह यहाँ पर भी कौन से 2 numbers same मिलकर 8 बनाते ह 8 का आधा जो number होता है दोनों circles में वही आएगा, इसी तरह 2 कि किन किन numbers से मिलकर बनता है, 4 किन किन numbers से मिलकर बनता है, मैं 2 का example भी देते हैं आपको, 2, 1 makes 2, ठीक है, 2, 1 मिलकर बनाते हैं, 2 को, इसी तरह 4 और इसी तरह 6, यहाँ पर 0 में आपको पता है कौन से 2 numbers मिलकर 0 बना ठीक, एक 0 में अगर हम एक 0 को add करेंगे तो यहाँ पर आपका answer आजेगा 0, तो आपको यह वाला work copy में करना है, ठीक है, एक बार फ्रे से देख लीजिए, आपको 1 से 10 तक counting करना है, question 1 में, question 2 में आपको यह questions उतारने हैं, बनाना है इनको, और आपको क्या करना है, इनको लि इनको यहाँ ≤जड़े प्रेसाँ ≜ड़े के यहाँ ≜ड़े झाल वहाँ ≜बेसे में मेंगां ≜बेसेश तक रूацион भी जाएशème ≜वशग वे cinnamon करेंगे फस्कित रही झाले करी, च झाले कि दोने हैं, एक उनम्म